तो यह आपका आगाखा पैलेस के अंदर जाता हूं गांदी जी की अद्बुत प्रतीमा यह दोस्तों कितनी सुन्दर लग रही है आपकी इसकार ती है गांदी जी ने आम सब को उठाने में बड़ी मेहनत किया है देश वाजादी दिलवाने के अंदर ये देखे आप मोहन दास करम चंग दादी दोस्तों ये देखे कितना भैतरी बना हुँ है करेंगे या मरेंगे इसी इच्छा के अनुसार सब लोगों ने लड़ाई की थी अजादी के लिए और इनी सब लोगों के विज़ा से आज हम अजाद हैं आज पूरा भारत अजाद है पर समय समय पर हम भूल जाते हैं कि मात्मा गांदी ने हमें क्या कहता ये देखे कितने सुन्दर लग रहा है कितने सुन्दर प्रतीमा बनाई गी है और आगाखा पैलेस में आके आपको एक बार गांदी जी की या तो जुरूर आईगी दोस्तों और आपको लगेगा कि मुझे भी अपने जीवन में गांदी जी की तरह कुछ करना चाहिए दोस्तों ये है गांदी जी की प्रतीमा कितने सुन्दर लग रही है ये देखिए दोस्तों गांदी जी मुझेम इन आगाखा पैलेस दोस्तों ये है गांदी जी की प्रतीमा करसूर्वा गांदी जी के साथ और ये पूरी तरह दर्शाती आपको कितना सरल जीवन गांदी जी अपना बैतीर करते थे यह आपका गांधी ब्युजियम in agaqa palace अब कुछ पल देखते हैं यह आपर जो गांधी जी ने रसरूबा गांधी जी के साथ निभाये थे ये देखिए कर देखो तो हर जगा गांधी जी के अंदर कर दूर्मा गांधी जी थे और उन्होंने उनको इस फ्रेंड दी थी कि वो फाइट करें अजादी के लिए इंडिया की दोस्तो तो यह है उनकी प्रतिमा आपका गांधी जी की प्रतिमा कर्सूर्बा गांधी जी के साथ यह है आपका आगा खा पैलेस का गांधी म्यूजियम दोस्तो अब हम जा रहे हैं गांधी जी को हमेंशा याद करते हैं और साथ में ही बनी हुई है आपकी कस्तूर्वा गांधी जी की समाधी यह जो आप देख रहे हैं यह आपकी कस्तूर्वा गांधी जी की समाधी है दोस्तो तो दोस्तो अगर आप गांधी जी को याद करना चाहते हैं और गांधी ची के जीवन को जीगना चाहते हैं तो एक बार आपको ज़रूर रहना चाहिए गांधी मूजियम इन आगा खान पैलेष दोस्तो बहुत ही सुन्सर बना उए आपका और बहुत ही बहुत ही बेहतरीन जगह है तो दोस्तो यह है आपका गांधी म्यूजियम इन आगा खान पैलेश जो आपका एरपोर्ट से सिर्फ साथ किलोमेटर की दूरी पे है और आपका पूने का एक बहुत ही प्रोमिनेंट प्लेस है जहां पर आपके इंजोई कर सकते हैं दोस्तो तो दोस्तो अगर आपको यह मार सब्सक्राइब दन्यवाद